Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video. Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे टाटा मोटर्स लिमिटेड की। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सिक्स मंथ का इसका चार्ट ओपन किया है, लेकिन इसके प्राइस पैटर्न पे चर्चा करेंगे उससे पहले मैं इस यहाँ पे टेक्निकल्स देखेंगे और फिर जो बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है उसको देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो प्राइस पैटर्न बनी है उससे पहले जो बड़ी अपडेट निकल के आई है मैं वहाँ पे ले चलता हूँ सीधा। देख सकते हैं ये आज के दिन का एक जनवरी 2022 का ये अपडेट है। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो टाटा मोटर्स का क्यू थ्री में जो अपडेट रहा है सेल्स का, उन्होंने उसके बारे में बताया है। यहाँ पे जनवरी वन ट्वेंटी टू का यह अपडेट दिया है टाटा मोटर्स ने। इसमें अगर देखें तो इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे क्या है टोटल डोमेस्टिक सेल्स दिसंबर 2021 में sixty six thousand three hundred seven रहा और यहाँ पे अगर दिसंबर 20 से कंपेयर करेंगे तो fifty three thousand four hundred thirty. इसको थोड़ा मैं और जूम आउट करता हूँ ताकि आप क्लियर देख सकें। यहाँ पे देख सकते हैं दिसंबर 20 में fifty three thousand four hundred thirty है, वो इस बार इंक्रीज होकर sixty six thousand three hundred seven है, यानी ट्वेंटी फोर परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिला है। वहीं पे अगर Q three F Y twenty twenty one और Q three F Y twenty one की बात करें तो देख सकते हैं one lakh fifty thousand nine hundred sixty one से ये आंकड़ा इंक्रीज होकर Q three F Y twenty two में यहाँ पे one lakh eighty nine thousand five hundred thirty one पे वहाँ पे भी ट्वेंटी सिक्स परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। तो दोनों, दोनों फ्रंट पे बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाया टाटा मोटर्स ने, काफ़ी बढ़िया सेल्स में इंक्रीमेंट दिखाया है। यहाँ पे टाटा मोटर्स के जो डायरेक्टर हैं मिस्टर गिरीश वाघ, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, उन्होंने कमर्शियल व्हीकल में बताया है कि Tata Motors commercial vehicles domestic sale in Q three F Y twenty twenty at ninety thousand five hundred twenty nine units was fifteen percent higher than the previous quarter Q two F Y twenty two and ten percent higher than the same quarter last year Q three F Y twenty one. The retail was ahead of wholesale by 15% in December 21, enabling inventory alignment. The S C V and I L C V segments continue to benefit from the growth in e-commerce.
And the increasing need for last mile delivery, construction infrastructure spending by central and state governments plus rising activity in sectors such as mining, petroleum, oil lubricants and elite industrial facilities, the demand for M and H C Vs, the international business too continue its recovery momentum and grew by 10% over the previous quarter Q2 FY22 and 33% over the same quarter last year Q3 FY21. Going forward, we expect the situation to remain fluid as the semiconductor shortage continues, instances of COVID begin to the rise and underlying demand continue to remain under pressure. We are keeping a close watch on the evolving situation and sharpening our agile multi-pronged approach to fulfill customers order. यहाँ पे अगर एक एक चीज़ में देखें कि M and H C B के सेल्स में तो दिसंबर 20 में 8,377 था, लेकिन दिसंबर 21 में 8,106 है, वहाँ पे माइनस थ्री परसेंट चेंज हुआ है। और अगर उसका अगर Q three F Y twenty one से कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे 19,109 था, लेकिन Q three F Y twenty twenty two में ये 22,016, यहाँ पे भी 15% का ग्रोथ इस क्वार्टर में देखने को मिला उसके सेल्स में। And I N L C B का सेल्स में देखें तो 4,619 था दिसंबर 20 में, वहाँ से 5,130 है दिसंबर 21 में। तो दोस्तों एक एक यहाँ पे देखेंगे तो आपको थोड़ा सा टाइम टेकिंग ज़्यादा लगेगा। तो जो टोटल सीवी डोमेस्टिक है, मैं सीधा उसकी बात करता हूँ, डोमेस्टिक में 29,000 यहाँ पे देख सकते हैं, 29,885 था पिछले साल दिसंबर में, इस साल 31,008 है, जो कि 4% का ग्रोथ है। और अगर टोटल की बात करें, टोटल जो सीवी है कमर्शियल व्हीकल, वहाँ पे 32,869 से इंक्रीज होकर ये 34,151 है अगर पिछले साल के दिसंबर महीने से कंपेयर करेंगे तो। और अगर Q3 के फ्रंट पे कंपेयर करें तो देख सकते हैं Q3 में यहाँ पे आपको 82,155 जो डोमेस्टिक है और 90,529 यहाँ पे Q3 F Y twenty twenty two में, तो यहाँ पे 10% का इंक्रीमेंट वहाँ सेल्स में देखने को मिला है। और 89,323 जो कि Q3 F Y twenty one से Q3 F Y twenty two में ये 1 लाख से ऊपर जाता हुआ दिखा, ये 1 लाख सेवेंटी पे, जो कि 12% का उछाल देखने को मिला है यहाँ सेल्स में। तो दोस्तों यहाँ पे सीवी में भी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाया। उसके बाद अगर बात करें पैसेंजर व्हीकल्स की, तो वहाँ पे काफ़ी बढ़िया यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा परफॉर्मेंस। वहाँ पे मिस्टर शैलेश चंद्रा जो president passenger vehicle business unit के हैं टाटा मोटर्स के, उन्होंने कहा है कि Tata Motors PV business growth journey continued and set several new milestones during a quarter despite witnessing to a shortfall in production due to the ongoing semiconductor issue. और इसका क्राइसिस मान सकते हैं decade high quarterly and monthly sales, यानी इस पिछले 10 साल का सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस हाई क्वार्टरली सेल्स दिखाया कंपनी ने, जिसमें 99,002 यूनिट्स जो है Q three F Y twenty twenty two में इन्होंने सेल्स किया, जो कि 44% का ग्रोथ है। यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप पी वी आई सी का सेल्स देखें तो 23,000 के आसपास इंक्रीज होकर 33,000 पर पहुंच गया, जो कि 43% चेंज है। और अगर पी वी ई वी की बात करें तो वहाँ पे 418 से इंक्रीज होकर अभी 2,255 पे है। ये दिसंबर का आंकड़ा बताया मैंने, यहाँ पे 439% का ग्रोथ दिखाया है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर Q three F Y twenty one में 1256 का इलेक्ट्रिक व्हीकल का सेल्स था तो वहाँ पे 5,592 345% का ग्रोथ है और 67,550 से इंक्रीज होकर 93,410 जो कि 30% इंक्रीज है, 38%। तो यहाँ पे दोस्तों अगर ओवरऑल बात करें टोटल पीवी की पैसेंजर व्हीकल का, तो वहाँ पे 23,545 जो कि दिसंबर 20 में था, तो वहाँ से इंक्रीमेंट होकर ये दिसंबर 21 में 35,299 पे है, जहाँ पे आपको 50% का ग्रोथ देखने को मिला है। और यहाँ पे, अ, देखिए 68,000 क्वार्टरली बेसिस पे अगर Q three F Y twenty one का बात करें तो 68,806 था, वहाँ से इंक्रीमेंट होकर Q three F Y twenty two में 99,002 पे है, तो यहाँ पे 44% का इंक्रीमेंट देखने को मिला है। तो दोस्तों यहाँ पे जो ग्रोथ रेट है, जो टाटा मोटर्स की सभी बातें करते हैं, इतने जो लगातार इसका डिमांड शेयर मार्केट में बना हुआ है, प्राइसेस काफ़ी अच्छे तरीके से ऊपर जा रहे हैं, तो उसका कारण एक भी है क्योंकि इसके सेल्स काफ़ी अच्छे तरीके से और डेप्ट भी अच्छे तरीके से रिड्यूस हो रहा है। और वन बिलियन डॉलर का जो रेज किया था टाटा ग्रुप ने अभी फंड को, वहाँ से भी अपने स्पेस को और इंक्रीज करना चाहती है और बहुत तेज़ी से ग्रोथ का इसका साफ-साफ जो फॉरकास्ट है वो साफ-साफ नज़र आ रहा है। यहाँ पर डिलीवरी की बात करेंगे तो देख सकते हैं काफ़ी अभी तो थोड़ा कम आपको दिखेगा डिलीवरी वॉल्यूम, क्योंकि इसमें थोड़ा करेक्शन भी आया था, लेकिन पीछे देख सकते हैं नवंबर के महीने में कितना शानदार तेज़ी थी और वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा खासा था। तो दोस्तों यहाँ पे टेक्निकल्स की बात करेंगे तो टेक्निकल्स में देख सकते हैं सुपर ट्रेंड जो है 500 के ऊपर पॉजिटिव दिखा रहा है और यहाँ पे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज देख सकते हैं ट्वेंटी डेमा के ऊपर, यानी सारे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे चुका है, तो इसमें फिर से बड़ी तेजी की संभावना है। और indicator indicator rate of change negative है, मैकडी भी निगेटिव है, लेकिन जो रिलेटिव स्ट्रेंथ और वो सेक्टर इंडेक्स के रिस्पेक्ट में देखें या बेंचमार्क इंडेक्स में देखें, वहाँ पे पॉजिटिव नज़र आ रहा है। और स्ट्रेंथ जो कि स्टैटिक रिलेटिव हो या फिर एडेप्टिव रिलेटिव स्ट्रेंथ हो, दोनों फ्रंट पे ये पॉजिटिव है। तो यहाँ से थोड़ा सा पॉजिटिव व्यू ही निकल के सामने आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे लेवल्स में अपने सुपर ट्रेंड भी पॉजिटिव दिखा रहा है। सुपर ट्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, सुपर ट्रेंड 500 के ऊपर पॉजिटिव है, सॉरी यहाँ पे एक्सपोनेंशियल मूविंग के एवरेज के ऊपर है। तो थोड़ा सा एक न्यूट्रल व्यू है। अगर और यहाँ से एक अपमूव मिलता है, जिस तरह के सेल्स के नंबर आए, आपको अच्छा खासा अपमूव देखने को मिल सकता है। तो यहाँ से दोस्तों अगर देख सकते हैं return on equity minus twenty two है, return on capital employed minus one point two seven, return on asset minus three point nine seven. वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे रिजल्ट देखिए profit before tax minus three four seven one crore का, वहाँ पे profit after tax minus four thousand four hundred seventy six crore का। तो यहाँ पे थोड़ा लॉस कंपनी ने दिखाए थे उसका एबिटदा, लेकिन देख सकते हैं फोर जीरो फोर नाइन करोड़ का है। नेट सेल्स बढ़ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है इस बार six one three seven eight crore का है। फाइनेंशियल्स देख सकते हैं इसके, कैश फ्रॉम ऑपरेशन बढ़ता हुआ नजर आया, काफ़ी अपटिक है बढ़िया, twenty nine thousand one crore पे। और cash and cash equivalent thirty one thousand seven hundred crore पे, जो कि अब तक का सबसे ज़्यादा था। यहाँ पे देख सकते हैं, यानी बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा है, सेल्स बहुत बढ़िया चल रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखिए तो काफ़ी कंप्रोमाइजिंग और काफ़ी साउंडिंग है। यहाँ पे प्रमोटर 46.41 का स्टेक ले रखे हैं, पब्लिक का 45.02 है, एफ I I thirteen point three five और डी I I का 13.45, यानी 45 में से तो 27 के आसपास डी I और यानी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने, और स्पेशली अगर डी I I की बात करें तो उन्होंने अपना स्टेक बढ़ाया है पिछले क्वार्टर से, यहाँ पे 13.45 का स्टेक अब ले रखे। प्रमोटर का होल्डिंग जो प्लेज है, प्लेज है वो है सिर्फ 1.82 का। तो दोस्तों यहाँ पे अभी से भी काफ़ी अच्छी म्यूचुअल फंडिंग का अगर होल्डिंग देखेंगे तो देख सकते हैं H D F C, S B I, S B I balanced, U T I, Mirae Asset, Franklin, Nippon, Canara, Repco emerging equities, मतलब बहुत सारे म्यूचुअल फंड का यहाँ पे आपको नाम नजर आ जाएगा। क्योंकि दोस्तों जिस पे एकदम भरोसा और बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल में, ये काफ़ी दूसरे कंपनियों से काफ़ी आगे निकल चुकी है और इस बार सेल्स में भी दिख रहा है। तो दोस्तों इसमें फिर से बड़ी तेज़ी आने की संभावना है। और यहाँ से देख सकते हैं मैं सिक्स मंथ का जो चार्ट ओपन किया वहाँ पे देख सकते हैं सिक्स मंथ का लो टू सिक्सटी एट और हाई फाइव थर्टी सिक्स, यानी अप्रॉक्स वहाँ से भी डबल हुआ है शेयर। तो यहाँ से जो टारगेट सेट करेंगे वो पहला जो टारगेट रहेगा वो रहेगा आपको यहाँ से 495 के, दूसरा टारगेट जो रहेगा वो रहेगा 507 के, और तीसरा जो टारगेट रहेगा अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो आपके 522 के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों ये तीनों टारगेट बिल्कुल शॉर्ट टर्म के लिए। तो दोस्तों ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। और दोस्तों अगर शॉर्ट टर्म बेसिस पे आप प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे मैं short term positional call share करता हूँ, जिससे कि आप किसी भी ऐसे शेयर को पिक कर सकते हैं जो जिसमें मूवमेंट अभी आया नहीं है, आने वाला है। तो दोस्तों वहाँ पे आप अपडेट रह सकते हैं अलग अलग शेयर्स जिसमें अपॉर्चुनिटी है या फिर जिसमें आप ट्रेड करेंगे तो आपको अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।